UAE में जुर्माने में किया गया है भारी बदलाव देखिये UAE ने Emirates ID नवास वीजा के उलंगन के लिए जुर्माने में चेंजिस कर दिये हैं सेयोगतिरप अमराथ में पहचान दागरिक्ता सीमा शुलक और बंदर का सुरक्षा यानि की ICP के लिए संगिये प्राधिकरण ने अमराथ ID कार्ट नवास वाओं और विरेशियों के मामलों में संबंदत बभन प्रकार के प्रशास्तनिक उलंगनों को रिखांकित किया है जिसमें उलंगन के प्रकार के अधाल पर अलग-अलग जुर्माने हैं गल्फ न्यूस द्वारर रिपूट की गई अधिकारियों द्वारा हाल ही में लागों किये गए उलंगनों और जुर्माने के बारे में आपको जो कुछ जानने के अवशक्ता है उनके बारे में हम इस वीडियो में आपको बताएंगे पहला जुर्माना जो चेंज किया गया है इसमें आपको 500 दिरहम का जुर्माना लगेगा देखें ऐसे लेंदेन जो प्रस्तूत करना जो उस सुविधा से संबंधित नहीं है जिसमें व्यक्ति काम करता है तो 500 दिरहम का जुर्माना लगेगा यह दिरहम जिसे फौरी भी कहते हैं कि माध्यम से लें दिन दर्च करना जो उस सुवधा से संबंदित नहीं है जुसके लिए व्यक्ति काम करता है अगर ऐसा करते हुए पाय जाते हैं तो पांसो दिरहम का जुर्मान लगेगा प्रतिनीरी द्वारा लें देन प्रस्तूत करते समय एमिरीट्स कार्ड ना ले जाना इस पर भी जुर्मान लगेगा सेवा प्राफधान किंद्रों में कार्य प्रतिनाली का उलंगन करते हुए पाय जाते हैं तो पांसो दिरहम त्यार रखिएगा आप से लिया जाएगा जुर्माने के तौर पर वहीं शेत्र को दिये गए जो वचन है यानि कि जुस स्टेटमेंट है उसका पालन अगर आप नहीं करेंगे तो इसके लिए भी पांसो दिरहम का जुर्माना देना होगा आप चलिए बात करते हैं पांच जार दिरहम का जुर्माने के बारे में तो देखिए सिस्टम का मिस्यूस करते हुए पाय जाते हैं तो पांच जार दिरहम का जुर्माना लगीगा लेंदेन को पूरा करने के लिए जिम्मदारी जिम्मदार शित्र के करमचारियों के काम में अगर आप बाधा डालते हुए पाय जाते हैं उन्हें डिस्टर्ब करते हुए पाय जाते हैं तो पांच जार दिर हम आपसे लिए जाएंगे जुर्माने के तौर पर सेक्टर करमचारियों के साथ सयोग करने में फेलियर अगर होता है तो इसके लिए भी जुर्माना लगाए जाएगा सिस्टम यूजर द्वारा सर्विसेज प्रोवाइड करने के परिनाम स्वरूफ अगर फानेशली लॉस होता है और उसकी छटी पूर्ती आप नहीं कर पाते उसमें फेल हो जाते हैं तो ऐसे में भी आप पर जुर्माना लगेगा किसी ऐसे कंपणी या प्रतुष्ठावन को जो वीजा या प्रवेज पॉमिट जारी करती है किसी भी अक्टिविटी में अटाश नहीं है ऐसे कंपणी में के आईडी कार्ड को रिजिस्ट्र करने में और जारी करने में लेट हो तो ऐसे में भी जुर्माना लगाए साथ ही expiry date से 30 दिनों के बाद Emirates कार्ट को renew करने में अगर देरी होती है तो भी 5000 दरहम का जर्माना लगाए जाएगा तो देखिए system users से आवेदन प्रिंट करने में inaccuracy यानि कि अशुद्धियां होंगी उसके लिए जर्माना 100 दरहम रखा गया है जब services recipients को गलत data प्रुदान करने के लिए जर्माना जो है वो 30,000 दरहम रखा गया है इसके अलावा किसी भी activity में attached नहीं होने वाले company को वीजा या प्रवेश पॉमिट जारी करने के लिए जर्माना 20,000 दरहम रखा गया है देगे विशेश रूप से ICP के according Emirates ID और निवास पॉमिट के धारक को valid reasons होने पर समाप्ती तिथी से दो महीने पहले तक उन्हें renew करने के लिए आवेदन कर सकते हैं विशेश मामलों में यानि कि कुछ specific cases में 6 महीने पहले इसे renew करने के लिए निवास और विदाईश मामलों के निदेशा ले यानि कि GDRFA से विशेश permission ली जा सकती है कुछ जुर्माने से छूट भी दी गई है जैसे कि समय पर Emirates ID का renewal ना करवाने पर आप कुछ मामलों में आपको छूट दी जाती है जैसे यदि आपका ID card UAE छोडने या देश से बाहर तीन महीने से अधिक समय बिताने के बाद समाप्त होता है तो ऐसी situation में आप जुर्माने के हगदार नहीं होंगे आप पर जुर्माना नहीं लगेगा यदि आपका passport किसी मुकदमे के तहट रोग दिया गया है तो एक letter या रसीद द्वारा आप report उसका कर सकते हैं और इस दोरान आप जुर्माना नहीं लगेगा यदि आप अमिराती नागरिक्ता प्राप्त करने और पालिवारिक पुस्तिक प्राप्त करने के इसे पहले अपनी ID प्राप्त नहीं करते हैं तो ऐसे में भी आप पर जुर्माना नहीं लगेगा उलंगनों की जाँच करने के लिए दुबाइप पुलेस, आबुधावी पुलेस, जीडी आरेफ़े, आर्टिये, आंट्रिक मंत्राले और आईसीपी हैपनेस सेंटर की वेबसाइटों पर आप जा सकते हैं तो यह थी नए अपडेटेड जुर्माने जिसके बारे में मैंने आपको बताए हैं तो यह थी तमाम जानकारी बने रही है थी तमाम कप्रों के लिए यूए ख़बर पर दुबई में कप्रों की दुकान पर मैंने कोईन की तरह खड़ी दिखी महिला, बार-बार कर रही थी पोच इंटरनेट ने कहा की इन यूमन बिहेवियर देखिए अब दुबई के एक मॉल में कपरो की दुकान पर पुतलो के बगल में खड़ी एक मॉडल का वीडियो वाइरल हो गया है सोषिल मीडिया पर इसकी बाद ये वीडियो चरचा का विशभि बन गया है कुछ आलोचक है तो वही कुछ समर्थक है अलोचको ने दुकान पर अधुनिक दुनिया की गुलामी का रोप लगाया है मॉडल दौरा इंस्टेग्राम पर शेर की गई क्लिप में वो दुबए फेस्टिबल सिटी मॉल में एपरिल ब्रांड मॉंटो ब्राइट के स्चोर पर पुतलो के बगल में खड़ी दिखाई दे रही है इंस्टेग्राम पर एंजलीना के नाम से जाने जाने वाली महिला स्चोर के सामने एक प्लाटफॉर्म पर खड़ी थी उसके बाद उनकी एक ट्रेस और स्टिल लेटो हेल्स पहन रखी थी वलगतार पोश्च बदल रही थी ताकि आने जाने वाले खरीदारों का ध्यान अपनी ओर खीच सके मॉडल द्वारा शेर किये गए वीडियो ने इंस्टिक्राम पर तेजी से लोगप्रता हासल कर ली जिसे तेरह हचार से अधिक बार देखा गया और सेंक्रों लाइक्स मिले हालाकि लवइन दुबाई का रिपोश्ट था जिसने वीडियो को शुर्कियों में ला दिया इस वीडियो को पांच लाख 69,000 बार देखा जा चुका है 10,000 से जादा इसे लाइक मिले हैं वीडियो ने सोचल मीडिया पर चट्चा को जोड़ दे दिया है जबकि कुछ लोगों को मार्केटिंग स्ट्राटेजी बहुत ही क्लेवर आइडिया लगी दूसरों को लगा कि यह अपमान जनक और टेस्टलेस है एक उपयोगर्दा ने लिखा कि यह इन ह्यूमन है मुझे यकीन है कि उसके पैर पागलों की तरह दर्द कर रहे होंगे और जब हमारे पास नियमित डमी है तो हमें क्या जरूरत है इसकी एक आन्य वैक्ति ने टिपनी करके लिखा कि वह सब सबसे आसान और प्रतिश्चत काम AI से करवा लेंगे और सबसे ववादसपद और चुनौति पूर्ण काम इंसानों से करवा लेंगे क्या यह इसकी नहीं होना चाहिए एक तीसरे उपयोगर्दा ने पोश्ट किया कि हर दिन हम खुद को शर्मिंदा करने के नए तरीके हाला कि अलोचुना के बावजूद कुछ सोशल मीडिया यूजर्स ने मॉडल के परियासों की प्रसंसा की एक यूजर ने लिखा कि हर कोई कह रहा है कि यह घुलामी है अमान विये है असुवदा जनक है बाकि सभी की तरह हम सभी को काम पर अपनी असुवदा होती है हम सभ कुछ दर्द होता है चाहे वह पैरों में हो हाथों में हो जो भी हो उसे उतना ही भुकतान मिल रहा है जितना हमें मिलता है साथ ही मौल में सुरक्षागाडों के बारे में भी सूचिए वे भी हर वक्त खड़े रहते हैं सब को परिशान मत करो हर सभी हम सभी संगर्ष कर रहे ह और यही चीज़ें हमें मजबूत बनाती हैं तो सबके अलग-अलग उपीनियंस थे और सभी ने अपने अपने उपीनियंस दिये आप क्या सोचते हैं इस वीडियो के बारे में हमें कमन सेक्षिन में ज़रूर बताईएगा रॉग कि कि फ्लाइट की एमघनसी लैंडिंग कर आई गएं Depay इंडिय से लखनओ पहुचाने वाले फ्लाइट की अच्छानक दुबइ एरपूर्ट पर एमेर्जनशी लैंडिंग कर आई गएं सभी यात्रियों को दुबई ieport पर सुरक्षित उतार लिया गया है यातरी सूशल मीडिया पर इस संबंध में ट्वीट पोस्ट कर रहे हैं लखनाउ एरपोर्ट प्रवक्ता ने बताया है कि फ्लाइट दो बजे लखनाउ एरपोर्ट आ गई इसके बाद तीन बजे फिर से दुबाई के लिए रवाना कर दिया गया वहीं सोमवार को सब्सक्राइटे को रद कर दी गई है कई विमान अपने तैसमे से काफी ज्यादा लेट चल रहे हैं दुबाई से सुबह सारह नौ बजे लखनाउ आने वाली एर इंडिया एक्स्प्रेस की विमान संखिया आई-एक्स-194 लखनाउ आने के लिए सोमवार सुबह चार बजे उरान भरी थी लगवग 90 मिनिट के बाद कुछ टेकनिकल प्रॉब्लिम बता खल वापस दुबाई एरपोर्ट पर फ्लाइट की लैंडिंग करा दी गई इस दौरान सभी यात्री काफी जादा परशान हो गए यात्रियों ने एर इंडिया एक्सप्रेस करमचारियों पर अ लगनव एरपोर्ट पर सोंबार को स्टार एर की उरान संख्या S5223 जो की 15 बजे लगनव से किसंगंड के लिए रवाना होती थी कैंसल रही इंडिगो की शाम में 19 बचके 50 मिनट पर लगनव से बैंगलोर जाने वाली फ्लाइट रद कर दी गई इसी तरह बैंगलोर से शा 14 बच के 25 मिनट पर आने वाली स्टार एर मान संख्या E interval डुट आ उसके साथ हे लगनव से मुंबई जाने वाली इंडियो फ्लाइट एक घंट अखाशे एर कीमबई जाने वाली फ्लाइट एक घंट अलचल रखन से मुंबई जाने वाली इंडियो की फ्लाइट डेर घंट लखनौ से दुबई जाने वाली एर इंडिया एक्सप्रस चार घंटे और लखनौ से मुंबई जाने वाली एर इंडिया की फ्लाइट एक घंटा बलंबित रही यानि की लेट रही इसके साथ ही लखनौ एरपूर्ट पर आने जाने वाले कई विमान अपने निर्धारे समय से एक से लेकर चार घंचे तक देरी से ऑपरेट हुए लगनाओ एरपोड पर फ्लाइट की लेट लतीवी और अचानक फ्लाइट कैंसल कर डिये जाने को लेकर यादृयों ने हंगामा किया वही कुछ यादृय अचानक फ्लाइट रद होने और लेट लतीफी से काफी परिशान दिखे यात्रियों का साथ तोर से कहना था कि अचानक ही फ्लाइट में देड़ी होने और निरस्टर होने के कारण काफी समस्याओं का लोगों को सामना करना पड़ा